Aasan Pal में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस एपिसोड में हम आपको बताएँगे कि जो हमारे घर में युवा होते हैं, बुज़ुर्ग होते हैं तो उन लोगों के लिए सर्दियों में बहुत ज़्यादा दिक्कत होने लगती है। तो उस दिक्कत और दर्द से बचने के लिए आज हम एक तेल बनाकर बताएँगे जो आपके तमाम प्रकार के थकान को और आपके जो दर्द है, नसों से संबंधित हो या फिर बादी से संबंधित हो या फिर सर्दियों में होने वाला जो दर्द होता है तो उन सभी चीज़ों से आपको छुटकारा मिल सकता है। खासकर ये इस तेल को लगाने से आपकी जो थकान है या फिर जितने भी जोड़ों के दर्द हैं, उन सब दर्दों से आपको निजात मिलती है। तो वीडियो में शुरू से अंत तक ज़रूर बनी रहिए। वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट्स ज़रूर करिएगा और चैनल Aasan Pal को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो या आप चैनल पर नए हो तो ज़रूर इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। इस तेल की यदि आप मालिश करते हैं तो बहुत सी व्याधियों से बचे रहते हैं। तो चलिए हम इस तेल को झटपट बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने चूल्हे में कढ़ाई को रख दिया है और चूल्हा को मैंने जला भी लिया है। यदि आपके पास तिल का तेल हो या तिल का तेल मिल जाए तो वह बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। इस तेल की मालिश यदि आप बच्चों को करते हैं तिल का तेल से तैयार करके तो ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है। यहाँ पर मैंने सरसों का तेल लिया है और आधी चम्मच के लगभग मेथी के दाना डाल दिए हैं। छः सात लहसुन की कलियों को छील कर बारीक काट के इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो सेंगा भी डाल सकती हैं या फिर इसको कुचल कर भी डाल सकती हैं। यह तेल हमें मध्य मध्य आँच पर पकाना है। तेज़ आँच पर हम पकाएँगे तो ये हमारी सामग्री है वो जल्दी से जल जाएँगी। यहाँ पर आधी चम्मच के लगभग मैंने अजवाइन ली है। अब इन चीज़ों को हमें धीमा धीमा पकाना है। यहाँ पर दो चुटकी के लगभग हमने हींग ली है। इन सभी चीज़ों को यदि आप मध्य मध्य आंच में पकाते हैं और पकाने के बाद इनको छान कर रख लें और जब भी आप अपने बुज़ुर्गों को इस तेल की मालिश करते हैं या ख़ुद को भी करते हैं तो एक चीज़ का ध्यान रखें कि इस तेल को गुनगुना लगाना है। आप इसको गुनगुना लगाएँगे तो आप देखेंगे जोड़ों के दर्द में, बादी के दर्द में या पुरानी चोट हो या थकान हो तो बहुत जल्दी आपको आराम लगता है। तो आप कमेंट्स में इसका रिजल्ट ज़रूर बताइएगा। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।